महाभारत महाकाव्य की वो घटना आपको याद है जहां द्रौपदी का चीर हरण हुआ और उनके चीर हरण के समय उनके वस्त्र इतने लंबे हो गए। उसके पीछे की कहानी आज इस Video में आपको सुनने को मिलेगी कि भगवान श्री कृष्ण ने क्यों और क्यों उनके उस जो दुशासन उनके धोती को खींच रहा था उसको क्यों लंबा किया, ये आपको जानना चाहिए। सभी भक्तगणों को राम राम और प्रेम से बोलिए सीताराम, राधे कृष्ण, हर हर महादेव। द्रौपदी का चीर हरण। महाभारत में छोटी छोटी घटनाओं से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जैसे द्रौपदी चीर हरण भी महाभारत में एक घटना है। और द्रौपदी जो पांचाल देश की राजकुमारी थी, उनका विवाह अर्जुन से हुआ था। अर्जुन ने द्रौपदी के स्वयंवर में मछली की आंख में निशाना साधकर उनसे विवाह किया, लेकिन माता कुंती के अनजाने में दिए एक आदेश से द्रौपदी पांडवों की यानी पांच भाइयों की पत्नी बन गई थी। एक बार की बात है, जब पांचों भाइयों में सबसे बड़े युधिष्ठिर इंद्रप्रस्थ नगर पर राज कर रहे थे। उस समय हस्तिनापुर का राजकुमार दुर्योधन था और पांचों पांडव उनके चचेरे भाई। दुर्योधन कौरवों में सबसे बड़ा था और अपने चचेरे भाइयों यानी पांडवों से वो द्वेष रखता था, जलता था। दुर्योधन सबसे ज्यादा अपने जो मामा था शकुनी, और शकुनी ने दुर्योधन को सलाह दी कि वो पांडवों को जुआ खेलने के लिए आमंत्रित करे। अब पांडवों ने अपने भाई दुर्योधन का निमंत्रण स्वीकार कर लिया। अब इसके जुआ के पीछे भी एक कहानी है कि जब दुर्योधन हस्तिनापुर गया तो वहां पर जब वो जा रहा था तो उसने हस्तिनापुर के महल को देखा, तो जहां उसे पानी दिख रहा था वहां पत्थर थे और पत्थर दिख रहे थे वहां पर पानी थे। तो द्रौपदी ऊपर खड़ी थी, तो द्रौपदी ने जब उसको देखा दुर्योधन को, तो जब वो पानी को पत्थर समझ रहा था और पत्थर को सब पानी समझ रहा था, तो ऐसे वो चल रहा था, तो द्रौपदी हंसी। अब उसने सोचा ये पत्थर है, वहां पर पानी था, दुर्योधन का पैर पानी में चला गया। अब द्रौपदी हंसकर बोली कि अंधे का बेटा अंधा। बस इतना कहने के बाद दुर्योधन जलता तो था ही पांडवों से, उसको और गुस्सा आ गया। कहते हैं कि एक शब्द अगर गलत समय पर और गलत शब्द निकल जाए तो वो बहुत बड़ी समस्या क्रिएट कर देता है।
तो आगे क्या हुआ? पांडवों ने अपने भाई दुर्योधन का निमंत्रण स्वीकार किया। उस सभा में भारत वंश के शासक धृतराष्ट्र, भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य, महात्मा विदुर जैसे महान लोग भी उपस्थित थे। अब शकुनी ने छल कपट से पांडवों को हराना शुरू कर दिया। इस खेल में पांडव अपना राज्य हार गए। धर्मराज युधिष्ठिर ने स्वयं और अपने चारों भाइयों को भी दाव पर लगा दिया और उनको भी हार गए। अंत में जब दाव पर लगाने के लिए कुछ नहीं बचा तो उन्होंने अपनी पत्नी द्रौपदी को दाव पर लगा दिया। दुर्योधन तो जैसे ही इसी पल का इंतजार कर रहा था। शकुनी की मदद से उसने जुए में द्रौपदी को भी जीत लिया। अब द्रौपदी को जीतने के बाद दुर्योधन ने अपने भाई दुशासन को आदेश दिया कि वो द्रौपदी को भरी सभा में बाल पकड़कर और घसीटते हुए लाएं। भाई से आज्ञा मिलते ही दुशासन द्रौपदी के कक्ष में गया और उसे सभा में चलने को कहा। अब द्रौपदी बहुत ही स्वाभिमानी और पतिव्रता स्त्री थी, इसलिए उसने दुशासन के साथ चलने से इनकार कर दिया। दुशासन ने गुस्से में आकर द्रौपदी के बाल पकड़ लिए और उसे खींचते हुए भरी सभा में लाकर खड़ा कर दिया। दुर्योधन ने दुशासन को आज्ञा दी कि वो द्रौपदी को भरी सभा में निर्वस्त्र कर दे। दुशासन ने जैसे ही द्रौपदी के वस्त्र को हाथ लगाया, द्रौपदी ने श्री कृष्ण को मदद के लिए पुकारा। अब श्री कृष्ण अपने भक्तों की मदद जरूर करते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में करें। कृष्ण ने जब द्रौपदी की करुण पुकार सुनी तो उन्होंने द्रौपदी की साड़ी बढ़ाना शुरू कर दिया। दुशासन द्रौपदी का चीर हरण करता रहा, लेकिन वो जितना खींचता उतना वस्त्र बढ़ जाता। अंत में दुशासन हार गया, किंतु द्रौपदी का वस्त्र हरण नहीं कर सका। इसके पीछे भी एक कहानी है कि आपने शिव महापुराण में पढ़ा होगा कि ऋषि जो दुर्वासा थे वो भगवान शिव का रूप थे और एक दिन ऋषि दुर्वासा नदी किनारे नहा रहे थे तो अचानक तेज बहाव में ऋषि दुर्वासा के वस्त्र पानी में बह गए। कुछ दूरी पर आगे जाके द्रौपदी नहा रही थी। तो ये बात जब द्रौपदी को पता चली तो द्रौपदी ने अपने साड़ी का कुछ हिस्सा निकालकर ऋषि दुर्वासा को दिया। तब ऋषि दुर्वासा ने उनको ये वचन दिया कि आपको जब जरूरत होगी, इस तरह का उन्होंने एक वरदान दिया कि आपके वस्त्र बढ़ते चल जाएंगे। तो ये भगवान शिव का रूप थे ऋषि दुर्वासा, ब्रह्मा जी के मानस पुत्र थे, क्योंकि ब्रह्मा विष्णु महेश इन तीनों के मानस पुत्र। तो अब आगे यहाँ पर जब द्रौपदी को वरदान मिला तो भगवान श्री कृष्ण हरि श्री हरि विष्णु ये जानते ही थे कि ऋषि दुर्वासा ने वरदान दिया है, तो वो कहीं ना कहीं एक एक चीज मायने रखती है नियमानुसार कि ब्रह्मास्त्र को काटने के लिए हनुमान जी ने जिस तरह से अपने आप को समर्पित कर दिया कि ब्रह्मास्त्र का अपमान नहीं करना, उसी तरह ऋषि दुर्वासा ने जो द्रौपदी को वरदान दिया उसी के कारण भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी के वस्त्रों को बड़ा किया और अंत में दुशासन थक गया, द्रौपदी का चीर हरण नहीं कर सका। महाभारत युद्ध के पीछे सबसे बड़ा कारण द्रौपदी का चीर हरण भी माना जाता है। तो यहाँ सीख मिलती है कि हमेशा अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना चाहिए, क्योंकि सही समय पर सही शब्द निकलना बहुत ज़रूरी है और गलत शब्द, एक गलत शब्द आपके जीवन को परिवर्तित कर सकता है। जिस तरह से द्रौपदी ने दुर्योधन को वो शब्द कहा, अंधे का बेटा अंधा, तो वो उसके मन में घर कर गया और वहीं से शुरू होता है महाभारत का अखाड़ा। तो ये थी द्रौपदी के चीर हरण की कहानी और उनका जो धोती थी वो चीर हरण के समय लंबी इस वजह से हुई। मैं देता हूँ अपनी वाणी को विराम और फिर आता हूँ एक धार्मिक कथा के साथ। ये कहानी सब तक शेयर करिए। प्रेम से बोलिए सीताराम, राधे कृष्ण, हर हर महादेव, हर हर महादेव।